Hello everyone, LT Uttarakhand pedagogy की इस लेक्चर सीरीज़ में आज हम लोग बुद्धि या Intelligence को डिस्कस करेंगे, जो कि बहुत मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है। यहाँ से बहुत सारे क्वेश्चंस जो हैं किसी भी एग्ज़ाम्स में आते हैं। सबसे पहले बात करेंगे बुद्धि या Intelligence, इसके इंट्रोडक्शन की। तो देखो क्या है कि जो पशु होते हैं, पशुओं की तुलना में जो मनुष्य है वो बहुत ज़्यादा ज्ञानात्मक योग्यताओं से संपन्न है, ठीक है। किनसे? जो मतलब ज्ञानात्मक योग्यताएँ हैं वो बहुत ज़्यादा हैं किसमें? मनुष्य में, ठीक है। और इसे सबसे ज़्यादा विवेक, जो विवेकशील प्राणी इनको माना जाता है। वह तर्क कर सकता है, ठीक है, किसी भी चीज़ से वो भेद कर सकता है और किसी भी चीज़ को समझ सकता है और नई स्थिति का सामना भी कर सकता है। निश्चित रूप से यह पशुओं से क्या है, श्रेष्ठ है। लेकिन क्या होता है, सभी मनुष्य एक जैसे नहीं होते और इनमें क्या होता है, एक तरह से व्यक्तिगत जो विभिन्नताएँ होती हैं वो इनमें पाई जाती हैं। अगर एक टीचर जो है वो क्या करता है, अपने विद्यार्थियों में आसानी से ये विभिन्नताएँ समझ सकता है या देख सकता है। कुछ बहुत सारे जो विद्यार्थी होते हैं बहुत जल्दी सीखते हैं और कुछ जो होते हैं वो देर में सीखते हैं, ठीक है। तो इनको, इनको जो डिफ्रेंशिएट है वो एक टीचर जो है वो बहुत अच्छे से कर सकता है। अगर हम बात करें कुछ डेफिनेशंस की, तो सबसे पहले हम बात करेंगे बुद्धि समायोजन करने की योग्यता है। इसके बारे में अलग-अलग मनोवैज्ञानिकों ने अपनी-अपनी धारणाएँ दी हैं। तो बुद्धि समायोजन करने की योग्यता है, इसमें जो, जैसे जो मनोवैज्ञानिकों का एक वर्ग बुद्धि को की जो ये परिभाषा है, ठीक है, करते समय व्यक्ति द्वारा अपने जो इनका वातावरण है, ठीक, उसके साथ समायोजन पर अधिक बल देता है। यानी कि वो क्या कर रहा है कि एनवायरनमेंट में कैसे वो एडजस्ट कर रहे हैं उससे रिलेटेड एक वर्ग है, ठीक है, जो इसको एक तरह से सपोर्ट करता है कि अच्छा वातावरण जो है उसमें समायोजन करना ही एक तरह से क्या है, बुद्धि है। तो ये क्या है, देखो कुछ लोगों ने इसमें डेफिनेशन दी है, तो उसमें सबसे पहले आते हैं मैकडॉल, और मैकडॉल कहते हैं कि जो बुद्धि है अनिवार्य रूप से नवीन समायोजन करने की योग्यता है, वो क्या है, नवीन एक तरह से समायोजन करने की योग्यता है। फिर है स्टर्न, स्टर्न कहते हैं बुद्धि नवीन परिस्थितियों में समायोजन की योग्यता है, ठीक है। तो दोनों ने ही एक तरह से किसको सपोर्ट किया है, समायोजन या एडजस्टमेंट को।
नेक्स्ट आता है बी, बुद्धि सीखने की योग्यता है। अब मनोवैज्ञानिकों का एक और वर्ग होगा जो कि सीखने की योग्यता को बुद्धि मानता है, ठीक है, कि आप कैसे नई चीज़ क्या आप लर्न कर रहे हो उसी को क्या बोल दिया यहाँ पे, बुद्धि इन्होंने मान रखा है। अर्थात बुद्धिमान व्यक्ति अल्पकाल में ही सीखता है और उसके सीखने का क्षेत्र भी विस्तृत होता है, उसका जो सीखने का क्षेत्र है वो भी क्या होता है, विस्तृत होता है। इसमें जो बकिंघम है वो कहते हैं बुद्धि सीखने की योग्यता है, और थॉर्नडाइक जो है वो कहते हैं बुद्धि पिछले अनुभव के उपयोगी प्रयोग की योग्यता है, ठीक है। तो ये दोनों ने क्या बोला है, एक तरह से बुद्धि को किससे रिलेट किया है, सीखने यानी कि लर्न करने से रिलेट किया है। तीसरा आता है देखो बुद्धि अमूर्त चिंतन करने की योग्यता है। अब तीसरा वर्ग जो है वो क्या, क्या कहता है इसको, अमूर्त चिंतन करने की योग्यता। इसमें इसको फॉलो करते हैं टर्मन और बिने, ठीक है। तो जो टर्मन है वो कहते हैं बुद्धि अमूर्त चिंतन करने की योग्यता है। क्या है, अमूर्त चिंतन करने की योग्यता है। और बिने, बिने ने क्या बोला है कि जो, जो Intelligence है कि आवश्यक प्रक्रियाएँ जो भी होती हैं, यानी कि जो प्रोसेस होती है किसी समस्या को अच्छी तरह समझाना, उसके विषय में तर्क करना तथा किसी निश्चित निर्णय पर पहुंचना, एक निश्चित निर्णय पर वो पहुंचेंगे। उसके बाद नेक्स्ट आता है बुद्धि समस्या समाधान करने की योग्यता। अब देखो वेशलर के विचार में क्या है कि जो बुद्धि है यानी कि जो Intelligence है, व्यक्ति की जो भी शक्तियाँ होती हैं, ठीक है, शक्तियों का एक, एक तरह से क्या है समुच्चय या संगोलीय क्षमता, यानी कि एक क्या है एक तरह से समुच्चय इकट्ठा कोई चीज़, ठीक, जिससे वह उद्देश्यपूर्ण ढंग से कार्य करता है तथा जो वातावरण है वातावरण के प्रति प्रभावपूर्ण समायोजन करता है। इसमें तर्कपूर्ण ढंग से चिंतन की, चिंतन भी क्या है एक तरह से इसमें सम्मिलित है। और थॉर्नडाइक के विचार में थॉर्नडाइक ने बोला है इसमें वास्तविक या तथ्य के अनुसार अपेक्षित प्रतिक्रिया की योग्यता ही बुद्धि है। अब नेक्स्ट क्या आता है देखो, जो Intelligence है उसकी कुछ विशेषताएँ, विशेषताओं की बात की जाती है। तो जिसमें पहला है कि जो, जो मेंटल एबिलिटीज़ होती हैं या जो मानसिक योग्यताएँ होती हैं उनका एक तरह से समुच्चय, ठीक है, कि क्या-क्या किसी व्यक्ति में क्या-क्या मानसिक योग्यताएँ हैं। नेक्स्ट आता है जो Intelligence है उस पर हेरिडिटी और एनवायरनमेंट कैसे रिलेटेड है। थर्ड है इसमें बुद्धि समस्या समाधान करने की योग्यता, कि कैसे हम Intelligence यूज करके कोई भी प्रॉब्लम को सॉल्व करते हैं। नेक्स्ट बुद्धि का विकास, यानी कि कैसे किसी Intelligence का कैसे डेवलपमेंट हो रहा है। बुद्धि का वितरण, ठीक है, कैसे अलग-अलग टाइप में बटी हुई है। सिक्स्थ है बुद्धि एवं लिंग भेद। अब यहाँ पे क्या है Intelligence और कैसे मतलब जैसे मेल फीमेल है तो इनमें कैसे डिफ्रेंशिएट होती है।
सेवेंथ आता है बुद्धि एवं सांस्कृतिक विभिन्नता और Intelligence के साथ साथ कैसे कल्चरल डिफरेंसेस होते हैं, इनकी बात हम बुद्धि की विशेषताओं में करते हैं। बुद्धि के टाइप्स की बात करेंगे तो सबसे पहले देखो थॉर्नडाइक जो है, उन्होंने बुद्धि के कई टाइप बताए थे। किसने बताए थे? थॉर्नडाइक ने, ठीक है, कई प्रकार की शक्तियों का समूह कहा और उन्होंने स्थूल दृष्टि से बुद्धि को निम्नलिखित तीन प्रकार से, कौन सी बुद्धि से बांटा उन्होंने? स्थूल दृष्टि से, ठीक है, तीन पार्ट्स में उन्होंने डिवाइड किया। कौन कौन सा? पहला था मूर्त, दूसरा था अमूर्त बुद्धि और तीसरा था सामाजिक या सोशल बुद्धि। अब देखो सबसे पहले जो कॉन्क्रीट Intelligence है, यानी कि जो मूर्त बुद्धि है, वो क्या होती है? मूर्त बुद्धि से तात्पर्य मूर्त वस्तुओं के साथ संबंध से है। मतलब कोई जो सामने रखी हुई चीज़ें हैं, जो आपको दिख रही हैं, जिनको आप छू सकते हो, ये सारी की सारी कंक्रीट में आती हैं, ठीक है। तो मूर्त बुद्धि से तात्पर्य मूर्त वस्तुओं के साथ संबंध से है। मूर्त बुद्धि को हम क्या कहते हैं? मैकेनिकल Intelligence भी कहते हैं, ठीक है। मैकेनिकल Intelligence किसको बोला जाता है? तो मूर्त बुद्धि या कंक्रीट Intelligence को बोला जाता है। यह बुद्धि मशीनों और यंत्रों के साथ अनुकूलन करने की योग्यता है। मतलब ये क्या करते हैं, जैसे मशीन्स होंगी, ठीक है, उसके साथ कुछ आ, मतलब एक तरह से उनका माइंड जो है, जो बच्चे जिन बालकों में ये बुद्धि होगी, ठीक है, उनमें वो मशीन और या फिर यंत्रों का काम ज़्यादा करेंगे। यह एक ऐसी शक्ति है जिसके द्वारा व्यक्ति उन परिस्थितियों में जिनका संबंध यंत्रों, मशीनों अथवा भौतिक पदार्थों से होता है, अपने को सुव्यवस्थित कर लेता है। और जिस व्यक्ति में ये बुद्धि होती है वे क्या होते हैं? कुशल कारीगर, मिस्त्री होंगे अच्छे और चालक या इंजीनियर बन सकते हैं, ठीक है। यांत्रिक बुद्धि होने के कारण बालक अपनी साइकिल ठीक करने, मतलब बच्चे क्या कर सकते हैं, अपनी साइकिल्स जो होंगी उनकी ठीक करेंगे, घड़ी को ठीक कर सकते हैं खुद से, ठीक है। और यांत्रिक औजारों के रूप में एक तरह से के प्रयोग में भी वो रुचि लेते हैं, ठीक है। नेक्स्ट आता है आपका अमूर्त बुद्धि। अब देखो अमूर्त बुद्धि क्या कहलाती है? ये शाब्दिक चिन्हों, अंकों तथा अन्य प्रतीकों को समझने का प्रयोग करने की योग्यता है। इस बुद्धि की सहायता से व्यक्ति ज्ञान प्राप्त करता है तथा पढ़ने लिखने, शब्दों एवं प्रतीकों के रूप में आने वाले क्या बोलते हैं इसको, समस्याएँ जो होंगी, ठीक है, कोई भी समस्या जो होंगी उनको वो सॉल्व कर सकता है। ये वह शक्ति होती है जो शब्दों और प्रतीकों के प्रति बहुत ज़्यादा क्या होती है, प्रभावशाली व्यवहार के रूप में अभिव्यक्त होती है। जिस बालक में अमूर्त बुद्धि, ठीक है, अमूर्त बुद्धि होती है, वह विद्यालय का वातावरण क्या होता है, विद्यालय के वातावरण में अधिक ज्ञान प्राप्त करता है।
नेक्स्ट आती है सोशल Intelligence या सामाजिक बुद्धि। जैसे कि नाम से ही समझ में आ रहा है कि जो सामाजिक बुद्धि होती है, सामाजिक बुद्धि से तात्पर्य व्यक्ति में निहित योग्यता है, ठीक है, कि व्यक्ति में क्या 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 चीज़ें निहित हैं उसकी यहाँ पे बात करते हैं, जिसके द्वारा वह अपने आप को समाज से अनुकूल व्यवस्थित करने में सफल होता है। तो एक तरह से क्या है, मतलब सोसाइटी में किस तरीके से रहना है उनकी बात यहाँ पे होती है। अगर हम दूसरे शब्दों में बोलें तो दूसरे लोगों के साथ प्रभावपूर्ण व्यवहार करने की क्षमता, मतलब कि हम कैसे दूसरे से कैसा बिहेवियर कर रहे हैं उसकी यहाँ पे बात करते हैं, ठीक है। दूसरों से मिलजुल कर रहना या विकास कार्यों के में भाग लेने तथा सामाजिक कार्यों में रुचि लेने की योग्यता ही क्या होती है, सामाजिक बुद्धि होती है। अतः यह कहा जा सकता है कि सामाजिक जो संबंध है, सामाजिक संबंधों को समझने और सामाजिक दशाओं में उचित व्यवहार एवं समायोजन करने की जो योग्यता है उसी को हम सामाजिक बुद्धि कह रहे हैं। मतलब जो भी चीज़ें सोशल समाज से रिलेटेड है यहाँ पे कि कैसे आप एडजस्ट करो, कैसे आप रहो, कैसे आप आ, किसी से बात करो, तो ये सारी की सारी चीज़ें किसके अंदर आती हैं, सामाजिक बुद्धि के अंदर आती हैं। आगे बढ़ेंगे, अब देखो बात करते हैं बुद्धि का मापन। ये भी यहाँ से भी काफ़ी अच्छे क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। तो बुद्धि का मापन जो है, मेजरमेंट ऑफ Intelligence, इसे अगर हम बात करें तो जो बुद्धि का मापन है बुद्धि परीक्षणों द्वारा किया जाता है और बुद्धि परीक्षणों को निम्न चित्त द्वारा बांटा जा सकता है, ठीक है। देखो सबसे पहले आता है Intelligence टेस्ट, दो टाइप से बांटा गया है, एक है आपका व्यक्तिगत बुद्धि और दूसरा है आपका सामूहिक बुद्धि, ठीक है। तो व्यक्तिगत में अगर हम बात करें, व्यक्तिगत बुद्धि परीक्षण को भी दो पार्ट्स में बांट दिया गया है, एक है शाब्दिक व्यक्तिगत बुद्धि परीक्षण और दूसरा है अशाब्दिक व्यक्तिगत बुद्धि परीक्षण। ऐसे ही सामूहिक को भी दो पार्ट्स में बांटा है, एक है शाब्दिक समूह बुद्धि परीक्षण और दूसरा है अशाब्दिक समूह बुद्धि परीक्षण। अब देखो अगर हम प्रशासनिक दृष्टिकोण से, जहाँ तक प्रशासनिक दृष्टिकोण का संबंध है अगर हम बात करें तो बुद्धि को दो व्यापक वर्गों में बांटा जाता है। अगर हम नॉर्मल एक बात करें एडमिनिस्ट्रेशन दृष्टिकोण की तो दो टाइप में बांटा गया है, एक है व्यक्तिगत और दूसरा होता है सामूहिक। अब हमें ऐसे ही समझ में आता है कि जो व्यक्तिगत होता है उसमें क्या होता है, इसमें केवल एक व्यक्ति की बात की जाती है, ठीक है, और सामूहिक में क्या होता है, इसमें एक ग्रुप की बात होगी, ठीक है, एक ग्रुप की यहाँ पे बात करेंगे इसमें। और सेकंड है आपका कि परीक्षण के रूप के आधार पर, अब किस तरीके से परीक्षण जो है, परीक्षण के जो रूप हैं, ठीक है, उसके आधार पर अगर हम बात करें तो परीक्षण के परीक्षण के रूप के आधार पर बुद्धि परीक्षण को भी दो पार्ट्स में बांटा गया है, ठीक है। एक होता है आपका शाब्दिक या भावात्मक परीक्षाएँ, ठीक है, या या हम कह सकते हैं इसको वर्बल। और इसमें क्या होता है, इन परीक्षाओं में भाषा का प्रयोग किया जाता है, क्योंकि शाब्दिक और भाषात्मक है तो हमें पता है ये क्या है, भाषा इसमें प्रयोग की जाती है। इसमें शब्दों, ठीक है, जैसे हम चाहे मौखिक हो सकता है या फिर लिखित भी हो सकता है। इसके आधार, इसके द्वारा एक तरह से क्या दिए जाते हैं, आदेश दिए जाते हैं तथा परीक्षार्थियों को उत्तर देने के लिए भाषा के प्रयोग की क्या की जाती है, आज्ञा होती है। दूसरा ख आता है इसमें अशाब्दिक परीक्षाएँ, ठीक है, या भाषा रहित, नॉन वर्बल भी इसको हम बोलते हैं। नॉन वर्बल है तो इसमें भाषा प्रयुक्त तो नहीं होगी, ठीक है, तो इनमें क्या होती है, भाषा का प्रयोग नहीं होता। आदेश जो होते हैं, मतलब इंस्ट्रक्शन भले ही वो भाषा में दिए जा सकते हैं, लेकिन कोई भी ऐसी जो शिक्षा सामग्री या स्टडी मटेरियल जो होगा, ठीक है, और जो भी वो रिस्पॉन्सेज दिए जाएंगे वो उनमें भाषा का प्रयोग बिल्कुल भी नहीं किया जाएगा। नेक्स्ट आते हैं व्यक्तिगत भाषात्मक परीक्षाएं। अब देखो व्यक्तिगत भाषात्मक परीक्षाएं में क्या-क्या है कि जो परीक्षाएं व्यक्तिगत रूप से ली जाएं, ठीक है, मतलब इंडिविजुअली अगर ली जाएं जिनमें भाषा का प्रयोग होता है, अब भाषात्मक की बात कर रहे हैं यहाँ पे हम, ठीक है, तो वे सभी क्या होती हैं, व्यक्तिगत भाषात्मक परीक्षा के परीक्षाओं के अंतर्गत आती हैं। जैसे एग्जाम्पल के लिए हम ले सकते हैं स्टैनफोर्ड बिने टेस्ट। अब देखो जो फ्रेंच मनोवैज्ञानिक अल्फ्रेड बिने हैं, यही इनको ही बुद्धि परीक्षाओं का एक तरह से क्या माना जाता है, जन्मदाता माना जाता है, ठीक है। अब इसमें क्या है कि इसमें अलग-अलग स्टेजेस होती हैं एक तरह से, ठीक है, स्तरों के लिए उत्तरोत्तर जो धीरे-धीरे ये कठिन होती चली जाती हैं और ये क्या होती है, इसमें तीस पूर्तियों की बात यहाँ पे करते हैं, ठीक है। तो जैसे कुछ एग्जाम्पल्स होते हैं, जैसे तीन वर्ष की जो अवस्था है उसमें क्या किस तरीके से इसमें उन्होंने दिया है कि नाक कान मुंह की ओर इशारा करना होगा। सात वर्ष की अवस्था में जो बच्चा है अगर वो किसी चित्र को देख रहा है उसमें कुछ अपूर्ण चीज़ है या क्या कुछ कमी है तो वो बताने लगता है, ठीक है। तो इस तरीके से क्या हुआ, 1916 में टर्मैन ने क्या किया था, इसका संशोधन किया और सन 1937 में मॉरल के सहयोग से इसका एक नया रूप तैयार किया, ठीक है। और जो ये टेस्ट जो होते थे इनको बोला जाता था स्टन स्टैनफोर्ड बिने स्केल, ठीक है, स्केल ये एक परीक्षण होते थे, ठीक है। इस स्केल की जो परीक्षाएं होती हैं उससे क्या किया जाता था, दो से बाईस वर्ष तक के जो व्यक्ति होते थे, व्यक्तियों के लिए ये बनाई गई थी। और इसमें जो सिंपल परीक्षा से जटिल परीक्षा तक क्रमानुसार क्या होता था, एक मतलब पहले सिंपल में और उसके बाद धीरे धीरे वो क्या करेंगे, मतलब बढ़ेंगे आगे, ठीक है, मतलब सिंपल टू कॉम्प्लेक्स की तरफ बढ़ेंगे। इन परीक्षाओं का उपयुक्त संशोधन कर विभिन्न देशों में अपनाया गया। अब अगर हम यहाँ पे अपनाने की बात करें तो भारत में सबसे प्रथम प्रयास जो है वो सन 1922 में डॉक्टर सी एच राइस द्वारा किया गया था, ठीक है? डॉक्टर सी एच राइस द्वारा किया गया जब उन्होंने हिंदुस्तानी बिने क्रिया स्केल को प्रकाशित किया, जब उन्होंने क्या किया, हिंदुस्तानी बिने क्रिया स्केल को क्या किया मतलब यहाँ पे लागू किया। भारत में प्रयुक्त होने वाली अन्य जो भाषात्मक या शाब्दिक व्यक्तिगत जो बुद्धि परीक्षण जो टेस्ट होते हैं, उनको नॉर्मली क्या बोल दिया जाता है, सामान्य बुद्धि परीक्षण उनको बोल दिया जाता है। और जो प्रौढ़ों के लिए जो भारतीय परिस्थितियों परिस्थितियों में जो प्रयुक्त होने वाला पहला फ़र्स्ट जो व्यक्तिगत भाषात्मक जो बुद्धि परीक्षण था, वो था जवाहरलाल नेहरू विश्वविद्यालय की श्रीमती जो प्रभा रामलिंगा स्वामी थी, ठीक है, उनके द्वारा ये तैयार किया गया था। फिर आता है व्यक्तिगत क्रिया प्रशिक्षाएँ व्यक्तिगत क्रिया परीक्षाएँ। अब देखो इनमें क्या था, इन परीक्षाओं में परीक्षा सामग्री तथा उनके उत्तर क्रियाओं में होते हैं। इनमें जो होते हैं, जो परीक्षा सामग्री भी और जो भी आपके जो क्रियाएँ होती हैं, ठीक है, एक तरह से आंसर जो है आप किस पे दे रहे हैं, इस तरीके से आप उनको दे रहे हैं क्रिया करके और इनमें भाषा का प्रयोग तो बिल्कुल भी नहीं होता है। इसमें गत्यात्मक क्रियाओं से संबंधित जो पूर्तियाँ होती हैं वे सम्मिलित होती हैं। सामान्य रूप से अलग अलग तरीके के ये देखने को मिलते हैं टेस्ट, ठीक है। जैसे पहला है इसमें ब्लॉक बिल्डिंग या क्यूब कंस्ट्रक्शन। नाम से ही पता है हमें कि बिल्डिंग ब्लॉक्स क्या होते हैं, ठीक है, या क्यूब कंस्ट्रक्शन मतलब हम क्यूब्स रखे, हम क्या करते हैं एक तरह से आ, कोई बिल्डिंग का डिज़ाइन कर रहे हैं, जैसे घर बन रहा है ईंटें रख के इस तरीके से, ठीक है। अब इसमें क्या है, इसमें परीक्षार्थी को ब्लॉक्स जो है, ब्लॉकों के द्वारा बिल्डिंग डिज़ाइन बनाने को कहा जाता है, ठीक है। और इसके जो एग्जाम्पल हैं वो है आपका Merrill Palmer block building, next है Coase block design test, Alexander's pass along test, ठीक है। ये इस तरीके से कुछ जो ये एग्जाम्पल हैं किसके, ब्लॉक बिल्डिंग और क्यूब कंस्ट्रक्शन के। नेक्स्ट आता है इसमें to fit the blocks in the holes. तो जैसे नाम से पता चल रहा है कि कुछ ब्लॉक्स होंगे, सॉरी कुछ होल्स होंगे जहाँ पे जो ब्लॉक्स हैं उनको लगाया जाएगा, ठीक। अब इसमें क्या होता है, जो इस टाइप की जो ये परीक्षाएँ होती हैं या टेस्ट होते हैं, इसमें परीक्षार्थी को कुछ ब्लॉक तथा होल्स से युक्त बोर्ड दिया जाता है और जो भी जिस पे टेस्ट किया जा रहा है वो जो क्या करता है, अलग अलग जो होल्स हैं उससे संबंधित ब्लॉक लगाने को उसको कहा जाता है और वो इसको फॉलो करता है। जैसे कि एग्जांपल यहाँ पे हम दे देते हैं सेंगुइन फॉर्म बोर्ड टेस्ट या फिर गोडार्ड फॉर्म बोर्ड टेस्ट का। नेक्स्ट आता है भूल भुलैया को खोजना, या इसको हम ट्रैकिंग इमेज भी कहते हैं, ठीक है, ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। परीक्षा सामग्री में क्रमानुसार कठिन होती हुई भूल भुलैया सम्मिलित है। मतलब एक तरह से आपको क्या बताया जाएगा, भूल भुलैया टाइप की आपको दे दी जाएगी। ये भूल भुलैया अलग अलग कागज़ों पर छपी होती है।
परीक्षार्थी को प्रवेश से अंत तक इनका रास्ता ढूंढना होता है, ठीक है। जो परीक्षार्थी होते हैं उनको प्रवेश से एंटर से मतलब लास्ट तक का कैसे रास्ता है उसको ढूंढना होता है। तो एग्जाम्पल हम कह सकते हैं पोर्टियस मेज टेस्ट, ठीक है, ये क्या है, एग्जाम्पल है इसका। अब इसमें क्या होता है, उपयुक्त परीक्षाओं से स्पष्ट है कि इन परीक्षाओं में किसी न किसी प्रकार की क्रियाओं पर बल दिया जाता है, मतलब कोई ना कोई एक्टिविटी पर इसमें बल दिया जा रहा है, ठीक है, किस पे, कोई ना कोई एक्टिविटी पे इसमें बल दिया जा रहा है। और व्यक्तिगत मानसिक योग्यता की पूर्ण बौद्धिक परीक्षा करने के लिए एक या दो परीक्षाओं के बजाय क्रियात्मक परीक्षाओं, ठीक है, जो क्रियात्मक परीक्षाएँ होती हैं के समूह को, जिसे स्केल या बैटरी कहा जाता है, में संगठित किया जाता है। इसमें से कुछ स्केल्स निम्नलिखित हैं। तो देखो कुछ स्केल्स कौन कौन से, जैसे Pinter Patterson scale, Arthur point scale, Alexander's battery of performance test और immediate memory test for digits के लिए हो जाएगा, और परफॉर्मेंस कंस्ट्रक्शन टेस्ट, ठीक है। तो ये अलग अलग कुछ टेस्ट थे, ठीक। नेक्स्ट है देखो वेक्सलर वैल्यू बुद्धि स्केल, ये क्या है? तो सिंपल अगर हम बात करें कि ये जो है ना मेनली दो टाइप के होते हैं, ठीक है, दो रूपों में मिलती हैं। एक होता है डब्ल्यू आई एस सी जो कि मेनली यूज़ होते हैं किसके लिए, छोटे बच्चों के लिए, और दूसरा होता है डब्ल्यू ए आई एस जो होता है प्रौढ़ों के लिए प्रयोग। ये क्या है, एक व्यक्तिगत परीक्षा है जिसमें भावात्मक यानी कि वर्बल और परफॉर्मेंस दोनों स्केलों की विशेषताएँ विद्यमान है। अब इस स्केल में क्या होगा, यहाँ पे वर्बल भी आएगा और यहाँ पे परफॉर्मेंस यानी कि जो क्रियात्मक है वो बातें भी यहाँ पे आएंगी। इस स्केल के में क्या होता है, बारह उप परीक्षाएँ होती हैं। कितनी, बारह इसमें उप परीक्षाएँ होती हैं, जिसमें से अगर हम बात करें जो छः होंगी, ठीक है, उप छः उप परीक्षाएं जो होती हैं भाषात्मक स्केल का निर्माण करती हैं। वो क्या कैसा भाषात्मक स्केल का निर्माण करती हैं और छः क्रियात्मक स्केल का निर्माण करती हैं। क्रमानुसार ये परीक्षाएं देखो अलग अलग होती हैं। भाषात्मक स्केल की अगर हम बात करें तो इसमें क्या क्या चीज़ें हैं, जैसे कि सामान्य ज्ञान की परिभाषा, ठीक है, test of general information. Next आता है इसमें सामान्य बोधगम्यता यानी कि कॉम्प्रिहेंशन की टेस्ट भी होती है, अरिथमेटिक रीजनिंग की टेस्ट या डिजिट स्पैन या कितना अंक विस्तार है उसकी, सिमिलैरिटीज़ में भेद कर सकने की परीक्षा, शब्द ज्ञान की परीक्षा, ठीक है, टेस्ट वोकेबलरी, ये सारी की सारी चीज़ें इसके अंदर आती हैं। क्रियात्मक स्केल या परफॉर्मेंस स्केल की अगर हम बात करें तो इसमें आता है, आप देखो परफॉर्मेंस जिसमें आप क्रिया कर रहे हो, ठीक है, तो अंक प्रतीक, डिजिट सिंबल। नेक्स्ट है आपका चित्र पूर्णता यानी कि पिक्चर कंप्लीशन परीक्षा, ठीक है। फिर आता है ब्लॉक डिज़ाइन, ब्लॉक डिज़ाइन परीक्षा, फिर है चित्र व्यवस्था यानी कि पिक्चर अरेंजमेंट, वस्तु संकलन ऑब्जेक्ट असेंबली परीक्षा।
तो ये सारे के सारे इसके अंदर आते हैं और व्यक्ति की जो बुद्धि है को मापने के लिए इन जो ये उप परीक्षाएँ होती हैं, ठीक है, में प्राप्त अंकों को जोड़ा जाता है। जो भी उसकी बुद्धि होगी उसमें, ठीक है, जो भी उसका आईक्यू आएगा प्लस जो भी इसमें आपके जो मार्क्स आएँगे इसको ऐड कर दिया जाएगा। तो इस तरीके से ये क्या निकाले जाते हैं एक तरह से कि कि क्या उसकी Intelligence है उसका पता किया जाता है इन टेस्ट से। नेक्स्ट आते हैं आपके जो सामूहिक, देखो समूह समूह में भाषात्मक जो भाषा के द्वारा जो बुद्धि परीक्षाएँ होती हैं, ठीक है, ये परीक्षाएँ एक साथ समूह में है तो कुछ ग्रुप होगा, ठीक है, लोगों का, और इसमें भाषा का प्रयोग आवश्यक होता है। इसमें तो मतलब क्योंकि इंस्ट्रक्शन भी देने हैं तो मतलब ये क्योंकि भाषात्मक है तो इसमें भाषा का प्रयोग ज़रूर होता है। तो इसमें सबसे पहले देखो आता है आपका सैनिक अल्फ़ा परीक्षाएँ, यानी कि आर्मी अल्फ़ा टेस्ट्स, तो ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट होते हैं। आदेशों का अनुकरण करना, इसमें जो भी इंस्ट्रक्शन दिए जाते हैं उनको फॉलो किया जाता है। अरिथमेटिक प्रॉब्लम्स यहाँ पे दी जाती हैं। तीसरा है कॉमन सेंस प्रॉब्लम्स, ठीक है। फोर्थ में आता है जो विपरीत, विपरीतार्थक या फिर जो एकार्थक जो शब्द होते हैं उनका निर्माण करने के लिए शब्दों के जोड़ एक तरह से, ठीक। और अव्यवस्थित वाक्यों को व्यवस्थित करना कि कैसे अव्यवस्थित कोई अगर जो भी सेंटेंस है, ठीक है, तो उनको क्या कर देना, व्यवस्थित करना। अनुक्रमिक संख्याएँ, अनुक्रमिक संख्याओं में क्या है, जो भी कुछ मतलब नंबर से रिलेटेड चीज़ें आती हैं। नेक्स्ट आता है शब्दों का संबंध और फिर सूचना यानी कि इंफॉर्मेशन की बात यहाँ पे इन ये चीज़ें इसके आर्मी जो अल्फ़ा टेस्ट है उसमें आता है, ठीक है। नेक्स्ट आता है सैनिक सामान्य वर्गीकरण यानी कि आर्मी जनरल क्लासिफिकेशन। अब इसमें क्या होता है, एक दूसरे विश्व युद्ध में निर्मित किया गया था। ये जो है इसको किसमें, जो जो सेकेंड वर्ल्ड वॉर हुआ था उस टाइम पे इसको निर्मित किया गया था। इसे एक करोड़, कितने, एक करोड़ सैनिकों पर प्रयोग किया गया था। इसमें कुछ शब्दावली, गणितीय तर्क तथा ब्लॉकों की गिनती सम्मिलित थी। मानसिक योग्यता की टर्मैन समूह परीक्षा, ठीक है, मानसिक योग्यता की टर्मैन समूह परीक्षा, ये जो परीक्षा होती है आर्मी अल्फा टेस्ट की रेखाओं पर बनाई गई है, ठीक है। ये टेस्ट, ये जो ये परीक्षा होती है ये आर्मी अल्फा टेस्ट की रेखाओं पर बनाई गई है और इसका प्रकाशन 1920 में हुआ, इसका प्रकाशन 1920 में हुआ और इनमें उप दस उप परीक्षाएं होती हैं, ठीक है, दस इनमें उप परीक्षाएं होती हैं। जैसे कि देखो सूचना हो गया, इंफॉर्मेशन लेना, लोकोक्तियों तथा वास्तविक जो तथ्य होते हैं तथ्यों की व्याख्या, शब्दों का अर्थ तथा अनेक उनके जो विपरीतार्थक होते हैं, ठीक है, जो एंटोनिम्स होते हैं उनकी बात, और गणित की समस्याएं, तार्किक चुनाव, वाक्यों के अर्थ, ठीक है, कोई सेंटेंस है उनके आ, क्या मीनिंग है, समानताएँ क्या हैं, अव्यवस्थित वाक्य वर्गीकरण और अंक अनुक्रमिकाओं की पूर्ति। तो ये जो है कुछ इसके दस पॉइंट्स इसके अंदर होते हैं, ठीक है। तो ये जो परीक्षा होती है शैक्षणिक सफलता का पूर्वानुमान करने तथा एक सामान्य वर्गीकरण जो होता है उसके लिए बहुत ज़्यादा उपयोगी ये होती है। नेक्स्ट आते हैं कुछ अदर इम्पॉर्टेंट टेस्ट हैं, जैसे कि C I E test of intelligence. अब देखो इसमें क्या है, प्रोफेसर उदय शंकर ने 1953 में जो केंद्रीय शिक्षा संस्थान में बुद्धि परीक्षा का हिंदी रूप विकसित किया था, इसका हिंदी रूप उन्होंने विकसित किया। दूसरा इसमें जलोटाकृत सामूहिक परीक्षाएँ भी होती हैं कुछ, उदय शंकर कृत बुद्धि परीक्षा, ये कुछ अदर अदर हैं, ठीक है, मतलब आ, किसी के अंदर नहीं है, ये कुछ अदर जो टेस्ट हैं उनके बारे में हम बात कर रहे हैं यहाँ पे। मनोवैज्ञानिक ब्यूरो इलाहाबाद की कुछ परीक्षाएँ, प्रयाग मेहताकृत सामूहिक बुद्धि परीक्षा, हुंडल बुद्धि परीक्षा, ठीक है, और पिल्ले की बुद्धि परीक्षा, ये सारी की सारी की चीज़ें इसमें आती हैं, ठीक है। अब आती है भाषा रहित, अभी हमने भाषा के साथ पढ़ा था, अब हम देखेंगे भाषा रहित सामूहिक बुद्धि परीक्षाएँ। इन परीक्षाओं में भाषा प्रयोग की आवश्यकता नहीं होती, ठीक है, और इनके द्वारा एक साथ व्यक्तियों की बुद्धि का परीक्षण किया जा सकता है। एक साथ क्या किया जा सकता है, बुद्धि का परीक्षण किया जा सकता है। शिकागो भाषा रहित परीक्षा, सबसे पहले देखो ये जो परीक्षा है ये 12 से 13 वर्ष जो बच्चे के जो बच्चे होते हैं, ठीक है, उनके लिए बहुत ज़्यादा ये लाभदायक या इम्पोर्टेंट होती है। लेकिन क्या होता है, ये जो परीक्षण है छः वर्ष की आयु के बालकों से लेकर जो प्रौढ़ व्यक्ति हैं उन पर इसका प्रयोग भी किया जा सकता है। इस परीक्षण में अंक प्रतीक, वस्तुओं का वर्गीकरण, समानता का प्रत्यक्षीकरण, लकड़ी के ब्लॉकों को गिनना, कागज आकार पटल, चित्र व्यवस्था, आकृति की तुलना आदि मुख्य पद इसमें हैं, ठीक। नेक्स्ट आता है आपका सेना का जो बीटा परीक्षण होता है, ठीक है। इसमें देखो ये जो परीक्षण है का निर्माण अमेरिका में जो जब प्रथम विश्व युद्ध हुआ था उस समय इसका जो एक तरह से जो भर्ती होने वाले जो सैनिक थे उनका चयन करने के लिए किया गया था। इस ये जो परीक्षण है उन लोगों के लिए बनाया गया था जो अशिक्षित थे या जिन्हें भाषा का ज्ञान नहीं था। इस परीक्षण में क्या हुआ, निम्नलिखित प्रकार के प्रश्न हैं, जैसे वस्तु की गणना करना, चित्रों में अंकित विचित्र जो भी वस्तुएं होंगी, ठीक है, उनको एक दूसरे से उनका संबंध बताना, और चित्र में उन वस्तुओं पर चिन्ह लगाना जिनका किसी से किसी प्रकार का संबंध था। तो ये एक तरह से उनके लिए था मतलब सैनिकों की भर्ती कर रहे थे और ये देखना चाह रहे थे कि आ, मतलब कैसे क्योंकि वो ज़्यादा पढ़े लिखे तो होते नहीं थे तो एक तरह से उनको क्या दिया गया ऐसे टेस्ट दिए गए जो कि सिर्फ वो कुछ क्वेश्चंस होते थे जिनको वो पूरा कर लें। थर्ड इसमें आता है पिंटर पैटरसन अशाब्दिक परीक्षण। अब देखो अशाब्दिक परीक्षण है यहाँ पे भी। ये परीक्षण पिंटर और पैटर्न पैटरसन ने कब दिए थे? 1917 में बनाए थे। इसका निर्माण बहरे व्यक्तियों अथवा ऐसे विद्यार्थियों की बुद्धि मापने के लिए किया गया था जिनका भाषा संबंधी पिछड़ापन इस सीमा तक पहुँच गया, मतलब इतना ज़्यादा उनमें ये मतलब भाषाई प्रॉब्लम उनमें है जिससे कि क्या होता है कि बहुत ज़्यादा अगर उनके एक बारी शब्द परीक्षण, शाब्दिक परीक्षण अगर बहुत बार उनके हुए हैं तो उनसे कोई उनको रिजल्ट नहीं मिल रहा है। इसके लिए ये जो टेस्ट है ये करना पड़ता है। इस परीक्षण में क्या होता है, इंस्ट्रक्शन जो होते हैं वो मौखिक रूप से दिए जाते हैं अथवा या फिर हम कह सकते हैं मूक मूकाभिनय, यानी कि जो एक तरह से जो सिंपल ऐसे बत, बताते हैं, ठीक है, बिना बोले हुए इशारों से, के रूप में परीक्षण में चित्र खींचना, उल्टा आलेखन तथा जो पैटर्न सिंथेसिस है आदि से संबंधित कुछ इसमें कुछ इंपॉर्टेंट पद होते हैं जिनको फॉलो किया जाता है। फोर्थ आता है इसके अंदर रेवेंस प्रगतिशील मैट्रिसेज परीक्षण, ठीक है, रेवेंस प्रगतिशील मैट्रिसेज परीक्षण। अब इसमें क्या है, इस परीक्षण की रचना 1938 में किसने करी है, रेवन ने करी है, ठीक है। इस परीक्षण में दो उप परीक्षण हैं, बालकों के लिए कलर्ड प्रोग्रेसिव मैट्राइसिस टेस्ट तथा वयस्कों के लिए standard progressive matrices test. Coloured progressive, एक मिनट, तो देखो सिंपल इसमें क्या था कि ये जो परीक्षण होते हैं इसमें थर्टी सिक्स आकृतियों के आंसर देने में कुल समय जो होता है वो लगभग थर्टी मिनट्स लगता है। स्टैंडर्ड प्रोग्रेसिव जो मैट्राइसिस टेस्ट हैं उनके लगभग पाँच जो हैं भाग होते हैं और प्रत्येक भाग में कितने बारह पद होते हैं, अर्थात साठ पद एक तरह से हम कह सकते हैं। ये सभी पद जो हैं वो बुद्धि के कई कारकों से संबंधित हैं, जैसे अमूर्त चिंतन, विभेदकारी चिंतन, तार्किक चिंतन, समझने योग्य शक्ति, दूरी संबंधी आदि, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें इसके अंदर आती हैं। और ये जो परीक्षण होता है इस परीक्षण में प्रयोज्य, ठीक है, यानी कि जो सब्जेक्ट होता है को अनेक टुकड़ों में से उपयुक्त टुकड़े छांट कर आकृति में जो भी रिक्त स्थान होंगे, ठीक है, रिक्त स्थान पर रखकर एक तरह से आकृति को पूरा करने के लिए कहा जाता है। यह अत्यंत लोकप्रिय रहित सामूहिक बुद्धि परीक्षा है, यानी कि बहुत ज़्यादा एक तरह से क्या है, फेमस नहीं है।
C I E non verbal group test of intelligence. अब देखो जो ये नॉन वर्बल की बात हो रही है, ठीक है, ग्रुप टेस्ट है ये, तो जे डब्ल्यू जो जेनकिंस हैं ने इसका मौलिक रूप से निर्माण किया और हिंदी माध्यम में स्कूलों के लिए सी आई ई का सी आई ई द्वारा इसका प्रकाशन हुआ, ठीक है। अब इसमें भी कुछ अलग अलग टाइप की चीज़ें आती हैं, देखो तो मतलब सिंपल हम कह सकते हैं जैसे कोई आ, कोई आ, अगर कोई चीज़ आपने लिखी है, ठीक है, तो उसमें अगर आ, कोई राइट साइड में या कोई लेफ़्ट साइड में अगर कोई आप चीज़ें लिख रहे हो, ठीक है, देखो यहाँ पे दिया है कि नीचे नीचे प्रत्येक पंक्ति में बाईं ओर तीन आकार दिए गए हैं जो एक जैसे हैं, ठीक है, और दाईं ओर पांच आकार दिए गए हैं। अब इनमें से एक ऐसा आकार ढूंढो जो बाईं ओर दिए गए तीन आकारों में सबसे मिलता जुलता होगा और उसके नीचे अंडरलाइन आप कर दो, ये बात बोलते हैं, ठीक है। तो मतलब आपको एक कुछ कुछ अलग अलग टाइप के क्या है, कुछ शेप्स दिए गए हैं जो कि क्या है लेफ़्ट राइट अलग अलग जगह पे होंगे। तो ये बोलते हैं कि जो जो इनमें सबसे ज़्यादा सेम सिमिलैरिटी होगी किसी से, ठीक है, जैसे ये तो मैंने सेम बना दी है, जैसे हम कह सकते हैं जैसे कोई ऐसा है, ठीक है, कोई इस तरीके का है और कोई ऐसा है, कोई इस तरीके का है और आपको कुछ वो दे रखा है थोड़ा इस तरीके का, तो इससे रिलेटेड जो है वो ये है, ठीक है। तो ये मतलब थोड़ा मिलता जुलता जो है उसके नीचे आप अंडरलाइन कर दो, ये बात बोलते हैं, ठीक है। सो गाइज़ ये थी आज की फर्स्ट वीडियो बुद्धि की, ठीक है, और होप सो कि आपको पसंद आई हो, और अगर आपको पसंद आई हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करना और बेल आइकन भी प्रेस कर देना जिससे कि आपको मेरे नोटिफिकेशंस मिलते रहें। Thank you for watching.